देखिए Mutual Induction क्या होता है? म्यूचुअल माने स्पेलिंग सही है ना, एम यू टी यू, हाँ ठीक ही लिखा हुई है। देखिए एक चीज़ देखी गई, एक चीज़ देखी गई, अब जो देखी गई इसलिए देखी गई। एक कॉइल हमने ली, इस कॉइल का नाम ले लिया हमने एल वन, इसको क्या ले लिया हमने, एल वन ले लिया। तो एक कॉइल लिया एल वन और उसके बगल में एक कॉइल ले ली एल टू, ठीक है। हमने देखा ये टैप की होती है, टैप ऐसे कर देंगे, टप ऐसे ऑन हो जाएगी, छोड़ दोगे तो ऑफ हो जाएगी, ऐसे टैप। तो जैसे हमने इसको ऑन किया, ऐसे इसमें जोड़ दिया, ऑन कर दिया, यानी यहाँ पर क्या कर दिया हमने, स्विच ऑन कर दिया, यानी इसमें करंट फ्लो होना शुरू हो गई। हमने देखा कि यहाँ पर अपने आप गैल्वेनोमीटर में डिफ्लेक्शन आ गया। क्या यहाँ कोई करंट के लिए आपने कोई सिस्टम बना रखा है, कोई बैटरी लगा रखी है, तो फिर कैसे हुआ? तो हमने देखा जब इसमें करंट फ्लो हुई तो इसके कॉइल में मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हुआ होगा, वो मैग्नेटिक लाइंस आगे ऐसे बढ़ी होंगी, तो दूसरे कॉइल से भी वो पास हुई होंगी। ये मैग्नेटिक लाइंस कट नहीं करती एक दूसरे को, नहीं ऐसा अब हम तो ऐसे ऐसे खींच दिए हैं, तुम ऐसा बनाना कि कट ना करें, ठीक है, थोड़ा सा सिस्टम बनाइएगा। तो यहाँ कट की, यानी देखिए पहले मैग्नेटिक लाइंस इससे कितनी गुजर रही थी, एक को नहीं गुजर रही थी, और जैसे आपने करंट ऑन की वैसे ही उस पर लाइंस गुजरना शुरू हुई, बढ़ी ना। और नेचर क्या कहता है कि किसी भी चेंज को वो अपोज करता है। तो जो मैग्नेटिक लाइंस पास हुई इसकी वजह से उसने उसको अपोज किया और इसमें एक इंड्यूस्ड करंट फ्लो होना शुरू हुई, किधर, इसके अपोजिट, यानी कि ऐसे फ्लो होना शुरू हो जाएगी ना, अपोजिट ऐसे, इसमें एक इंड्यूस्ड करंट फ्लो होना शुरू हो गई। अब देखिए ध्यान से, अब हमने इसको क्या किया, इसको ऑफ कर दिया। जब हमने ऑफ किया, बाद में ऑफ किया, पहले ऑन किया था अब ऑफ किया, ऑफ किया तो ये लाइंस क्या हो गई, निकल रही ना वापस, वापस आ रही हैं। जब वापस आएंगी तो इसमें जो मैग्नेटिक फ्लक्स है उसमें चेंज होगा कि नहीं होगा? होगा। फिर उसको अपोज करेगा, तो फिर इसको ये अपोज करेगा, तो फिर एक करंट फ्लो होना शुरू हो जाएगी जिसकी डायरेक्शन वही होगी जो, क्योंकि ये भाई नियमता जो इसकी डायरेक्शन है और इसकी वजह से इसमें करंट फ्लो हुई है, तो नियमता इसमें डायरेक्शन क्या होनी चाहिए थी, वही जो इसकी हो। भाई ये बढ़ा रहा था तो वो घटने की कोशिश करेगा, और जब घटा रहा था वो बढ़ने की कोशिश करेगा, ठीक है। ये जैसे होता नहीं कि जब घर में लड़ाई करते हैं और जब मम्मी चली जाती है घर, अपने घर, तब फोन करिए <laughs> कब आइयो, कब ले वाला ही जाइए। It is mutual induction, होता नहीं होता है, सब क्या होता है, ऐसा फिजिक्स में भी होता है। तो एक कॉइल में मैग्नेटिक जो करंट फ्लो करने पर दूसरे कॉइल में अपने आप एक इंडक्शन क्रिएट होता है। इसी कंसेप्ट को हम क्या कहते हैं, Mutual induction. उसमें एक ही कॉइल की वजह से उसी कॉइल में इंडक्शन हो रहा था, तो उसका नाम क्या दिया था हमने, सेल्फ इंडक्शन। ये अन्योन्य प्रेरण, अन्य वन्य की वजह से प्रेरण हो रहा है, ठीक है। हाँ, अन्य, अन्य, इसको Hindi में अन्योन्य कहते हैं, अन्य वन्य नहीं। आप ज़्यादा Hindi कहेंगे तो टफ तुमको लगेगी, ये इंग्लिश समझ लेंगे तुम Hindi नहीं समझ पाओगे। तो लिखो जरा, If we place two coils, अब देखिए इसकी जो रेंज है ना, जद जिसको कहते हैं, इसके नज़दीक होनी चाहिए। अब अगर इसमें मैग्नेटिक लाइंस हैं और वो बहुत दूर रखी हुई है तो लाइंस वहाँ पहुँचेंगी नहीं, ठीक है। If we place two coils near each other, if we place two coils near each other, ये मैग्नेटिक लाइंस आप पास कराइएगा तो थोड़ा सा बढ़िया बढ़िया बनाइएगा, ऐसे ऐसे, हाँ या बढ़िया स्टाइलिस्ट, ठीक है, क्रॉस ना करें आपस में। If you place two coils near each other and pass electric current in one of them, and pass electric current in one of them, pass electric current in one of them और change the current, और change the current already passing through it, change the current already passing through it, मतलब पहले से उसमें अगर इलेक्ट्रिक करंट है उसको चेंज करें तो डायग्राम को थोड़ा चेंज कर लीजिए। डायग्राम में थोड़ा सा क्या करिए, यहाँ पर एक क्या लगा दीजिए, रियोस्टेट लगा दीजिएगा, ठीक है, ये ऐसे चलेगा, ये रियोस्टेट लगा दीजिए। तो रियोस्टेट से क्या हो जाएगा कि आपने क्या किया है, ये रियोस्टेट लगा दीजिएगा। रियोस्टेट से ये हो जाएगा कि आप इस करंट को चेंज भी कर सकते हैं, ठीक है। और change the current already passing through it और स्टॉप द करंट, यानी पास करें, करंट को चेंज करें या करंट को स्टॉप करें, और stop the current, then, then an EMF is induced in second coil, an EMF is induced in the second coil, an EMF is induced in the second coil, क्या लिखा, in the second coil. This phenomenon of electromagnetic induction, this phenomenon of electromagnetic induction is called mutual induction. This phenomenon of electromagnetic induction is called mutual induction. इसको mutual induction कहते हैं, ठीक है। Here first coil is called primary coil, इसको P मान लीजिए, L1 L2 भी मान सकते हैं। First coil is called primary coil and second coil is called secondary coil. First coil is called primary coil and second coil is called secondary coil.
अब देखिए ये कह रहे हैं कि अगर, अगर इस कॉइल के अंदर कोई भी मटेरियल रख दिया जाए तो, मटेरियल रखने का मतलब जो आप कॉइल लपेट रहे हो ना, वो किसी फेरोमैग्नेटिक उसके ऊपर लपेट रहे हो, तो इसका मैग्नेटिज्म बढ़ेगा कि घटेगा? बढ़ेगा। तो जब मैग्नेटिज्म बढ़ेगा तो चेंज उसमें ज़्यादा होगा, और ज़्यादा होगा तो इंडक्शन भी ज़्यादा होगा। जितना चेंज होगा उतना ही तीव्र से वो इंडक्शन होगा, ठीक है। तो ये हो गया Mutual Induction क्या होता है, ठीक है। बना लीजिए डायग्राम, ठीक है। तो ये आपका Mutual Induction हो गया। नेक्स्ट लिखिए। अब देखिए क्या होगा, हम करंट किसमें फ्लो कराएँगे? प्राइमरी कॉइल में, और फ्लक्स किसमें चेंज होगा? सेकेंडरी कॉइल में। जितनी ज़्यादा करंट फ्लो कराएँगे उतना ज़्यादा फ्लक्स चेंज होगा। तो, तो प्राइमरी के लिए हर चीज़ नाम में वन लगा देंगे और सेकेंडरी के लिए हम टू लगा देंगे। तो हम कहेंगे मान लिया प्राइमरी में I one current flow करा रहे हैं और सेकेंडरी में number of turns N two है और flux linked with each coil, हर टर्न से जो फ्लक्स पास हो रहा है वो फाई टू है, तो टोटल फ्लक्स लिंकेज कितना होगा? एन टू फाई टू। वो किस पर डिपेंड करता है? I one पर, करंट पे, यानी प्रोपोर्शनेट I one. तो लिखिएगा coefficient of mutual induction, let current I one is passing through primary coil, माना वो है इसमें टॉपिक है ना उसमें, क्यों? Let current I one is passing through primary coil and due to this current, due to this current flux linked या magnetic flux linked, due to this current magnetic flux linked with each turn, with each turn of secondary coil is phi 2, with each turn of secondary coil is phi 2 and number of turns in secondary coil is N2, capital लिखिएगा, and number of turns in secondary coil is N2, N2. Then देखिए जो फ्लक्स लिंकेज होगा सेकेंडरी कॉइल में टोटल कितना होगा? एन टू फाई टू। ये किस पर डिपेंड करेगा? That is proportionate to I one, current in the, यही तो होगा ना। उसमें जो फ्लक्स हो रहा था सेल्फ में उस किस पर डिपेंड कर रहा था? करंट पे कर रहा था ना, लेकिन वो उसी कॉइल की करंट थी। तो जब हम यहाँ पर N two phi two is equal to लिखेंगे तो एक कांस्टेंट आएगा एम, तो यहाँ पर एम इज इक्वल टू क्या होगा? N two phi two upon I one. बिल्कुल यही कंसेप्ट था उसमें, जहाँ पर एम इज ए कांस्टेंट, यहाँ पर जो एम है ना उसी को कहते हैं coefficient of mutual induction, mutual Induction, अन्योन्य प्रेरण गुणांक इंडक्शन या म्यूचुअल इंडक्टेंस भी कहते हैं, म्यूचुअल इंडक्टेंस कहते हैं, इंडक्टेंस, अन्योन्य प्रेरण गुणांक या अन्योन्य प्रेरकत्व क्या कहा जाए Hindi में, ये कहते हैं ना। अच्छा, इसकी डेफिनेशन कैसे देंगे? नीचे वाली चीज को क्या मान लेंगे, वन। अगर हम मान लें कि if I one is equal to one मान लें तो एम बराबर क्या आ जाएगा, एन टू फाइव टू। इसकी डेफिनेशन क्या देंगे कि जो Mutual Induction होता है, ठीक है, वो सेकेंडरी कॉइल में से गुजरने वाले फ्लक्स लिंकेज का नंबर होता है, जबकि प्राइमरी कॉइल में यूनिट करंट फ्लो हो रही हो। ये तो कहेंगे ना भाई, हम कहेंगे वन एम्पियर की करंट फ्लो कराएँगे और देखेंगे कितना फ्लक्स पास होता है, तो जितना फ्लक्स पास होगा उसी को हम कहते हैं कि उसका जो है म्यूचुअल इंडक्टेंस है। तो लिखिएगा, ये पहले लिखिए यहाँ पर, तो डेफिनेशन लिखिए, hence the coefficient of mutual induction, the coefficient of mutual inductance induction of two coils, the coefficient of mutual induction of two coils is equal to, is equal to the number of flux linkages, the number of flux linkages in one coil. One coil का मतलब वो सेकेंडरी कॉइल की बात कर रहे हैं, ठीक है, in one coil when the unit current flows in the other coil, the number of flux linkages in one coil when the unit current flows in the other coil. तो समझ में आ गया ये क्या होता है। अच्छा, जब फ्लक्स चेंज हुआ होगा सेकेंडरी कॉइल में तो फैराडे के नियमानुसार सेकेंडरी कॉइल में एक ईएमएफ भी इंड्यूस हुआ होगा, नहीं हुआ होगा, क्योंकि फैराडे क्या कहते हैं कि अगर फ्लक्स चेंज हो रहा है तो वहां पर ईएमएफ इंड्यूस्ड होगा। क्यों होगा ये हम बता चुके हैं। भाई फ्लक्स चेंज करने का विरोध करेगा ना कॉइल, विरोध करने का तरीका क्या होता है, उसी तरीके का एक अपोजिट मैग्नेटिक फील्ड बनाना, और मैग्नेटिक फील्ड बनाने के लिए उसके पास कौन होता है, इलेक्ट्रॉन्स, चार्ज पार्टिकल, उनको ऑर्डर करता है। तो चार्ज पार्टिकल का एक डायरेक्शन में मूवमेंट वही आपका वोल्टेज पोटेंशियल डिफरेंस होता है, तो उसी को कहा गया ईएमएफ। तो the EMF induced, EMF induced यहां लिख दिया by Faraday's law, by Faraday's law, Faraday's law, the EMF induced in the secondary coil, in the secondary coil में तो होगा ये सेकेंडरी कॉइल। अब सेकेंडरी है इसलिए ई टू लिखेंगे तो क्या फॉर्मूला होता है, minus N two delta phi two upon delta T, ये तो होता है। अब इस एन टू को हम अंदर ले जा रहे हैं तो आ जाएगा आपका minus delta N two phi two upon delta T. N two phi two के लिए आप क्या निकाल चुके हैं, एम आई वन, इसके पहले निकाला है ना, तो यानी कि ये क्या हो जाएगा, E is equal to minus delta, ये हो जाएगा M I one upon delta T. आपने यहाँ क्या किया है, एन टू फाइव टू को क्या लिख दिया हमने, एम आई वन, ठीक है। अब इसको ज़रा कैलकुलेट कर लिया जाए। देखिए ये ई हो गया, यहाँ से माइनस एम कॉमन ले लो तो आएगा delta I one upon delta T, तो एम बराबर क्या हो जाएगा, minus E two upon delta I one upon delta T. तो ये एक फार्मूला आपका बना जैसा कि SelfInduction बना था, बिल्कुल डिटो वही चीज़ बन रही है, ठीक है। बस अंतर ये है कि उसमें उसी कॉइल में हो रहा था, इसमें किसी दूसरे कॉइल की वजह से ये हो रहा है, ठीक, कि दोनों जगह ई टू होगा, वो सेम चीज़ चल रही है ना, कर लीजिए इसको। अब देखिए, अब अगर हम म्यूचुअल इंडक्टेंस की डेफिनेशन इस टर्म में देना चाहें तो क्या करेंगे, इसको वन मानेंगे, ये क्या है, rate of change of current in the primary coil. तो अगर हम यहाँ if delta I one upon delta T one मान लें तो एम इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, ई टू। न्यूमेरिकली, न्यूमेरिकली मतलब हमें इसके माइनस साइन से कोई मतलब नहीं है। तो इसकी डेफिनेशन क्या देंगे आप, लिखिए, फिर डेफिनेशन दीजिए, डेफिनेशन लिखिएगा, hence the coefficient of mutual induction, the coefficient of mutual induction of two coils, the coefficient of mutual induction of two coils is equal to, is equal to the numerical value of induced EMF, the numerical value of induced EMF in the secondary coil, the numerical value of induced EMF in the secondary coil लिखा when the rate of change of current in the primary coil is unity, when the rate of change of current in the primary coil is unity. Definition अपने आप इससे बन रही है, ठीक है, वो ऐसा नहीं कि आप ये रटें, आप इससे न्यूमेरिकली अपने आप कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, इसके यूनिट की बात करें तो इसको देख के क्या लग रहा है आपको, वोल्ट पर एम्पियर पर सेकेंड, या दूसरी यूनिट क्या हमने कल बताई थी, हेनरी, हेनरी। तो ये आपकी यूनिट हो गई। पहले इस हेडिंग का मतलब समझिएगा। लिखा है mutual induction of two long coaxial solenoid. समझिएगा, कोएक्सियल का मतलब दोनों solenoid बोले तो स्प्रिंग टाइप की होती है ना, उसका एक्सिस सेम है, ठीक है। हम यहाँ क्या करेंगे, एक कॉइल लेंगे, ठीक है, ऐसे, इसको क्या कहेंगे, solenoid, उसमें करंट फ्लो कराएँगे। अगर उसमें करंट फ्लो होगी तो उसके अंदर एक मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगा। क्या फॉर्मूला होगा, म्यू नॉट एन आई, यही होता है ना। अब उस कॉइल के ऊपर एक और कॉइल लपेटेंगे, तो भाई देखिए जब पहले कॉइल में मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हुआ, ऐसे होता है ना, लाइन निकल करके बाहर आता है, और दूसरी कॉइल आप उसके ऊपर लपेटोगे तो वो मैग्नेटिक लाइंस दूसरी कॉइल से पास होंगी कि नहीं होंगी। तो अकॉर्डिंग टू फिजिक्स वो दूसरी कॉइल उस चेंज को रिपेल करेगी, अपोज करेगी। तो उसके लिए उसका तरीका आप जानते हैं क्या होगा, वो अपना खुद का एक अपोजिट मैग्नेटिक फील्ड बनाएगी। तो यही तो फंडा आपका Mutual Induction कहलाता है, तो वही यहाँ पर बताया जा रहा है, ठीक है। तो हमने कहा, पहले थोड़ी कहानी लिखिए, let a coil, let a solenoid, coil ना लिखिए, let a solenoid of length, of length small L, of length small L, ठीक है, of length small L and area of cross section A, and area of cross section capital A. <clears throat> माना एक solenoid एल लंबाई का है, उसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ए है और उसके एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन अनुप्रस्थ काट का ए है और उसमें कुल टर्न की संख्या कैपिटल एन वन है, and N one is the number of turns, capital N one, N one is the number of turns, ठीक है। And current I one is flowing in this coil, in this solenoid, current I one is flowing in this solenoid. देखो ध्यान से, ये है एक solenoid, ये है एक solenoid, कुछ ज़्यादा बड़ा हो गया है, चलो रहने दीजिए, ये एक साइज का है, कुछ ज़्यादा कम ज़्यादा हो रहा है, वारी राइटिंग, अरे ठीक है, क्या करें। ये एक solenoid है, ये जानबूझ कितना बनाया गया है। और इसकी लेंथ कितनी है, स्मॉल एल। और इसमें करंट हमने कौन सी फ्लो कराई है, I one, ये करंट इसमें फ्लो हो रही है। तो अब बताओ इसमें एक मैग्नेटिक फील्ड इन होगा कि नहीं होगा? तो magnetic field inside the magnetic field inside the solenoid, inside the solenoid B is equal to क्या होगा, म्यू नॉट। अब देखिए एन हमने क्या बोला है, टोटल नंबर ऑफ टर्न्स बोला है ना, यहाँ से एन क्या चाहिए आपको, तो आपको क्या करना पड़ेगा, N one upon L into I one, ये मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट हुआ। अब जरा देखिए ध्यान से, अब आपने क्या किया, इस कॉइल के ऊपर एक दूसरी कॉइल ऐसे लपेट दी, ये कॉइल इसको छू नहीं रही है, पहली वाली कॉइल प्राइमरी कॉइल थी, दूसरी वाली कॉइल सेकेंडरी कॉइल होगी,
मतलब एक तरह से रखी हुई है,
लपेट उसके ऊपर ऐसे चढ़ा दी, ऐसे चढ़ा दी उसके ऊपर, हाँ उसके अंदर रखा हुआ है, मतलब पहले वाली solenoid उसके अंदर है पूरी पूरी।
मतलब पहला वाला उसके अंदर ही रखा।
अब पूरी पूरी अंदर नहीं है, थोड़ी बाहर भी निकली होगी ना, ये कॉइल की लंबाई ज़्यादा है, ठीक है। <clears throat> तो ज़्यादा चढ़ा दो, क्या दिक्कत है, वो तो जितने नंबर ऑफ टर्न्स हो, ठीक है। इसमें लिखिए आगे, let a secondary coil, let a secondary coil capital S, secondary coil capital S having N2 turns, <clears throat> N2 turns is, is found closely, is wound closely N, N1 number, N2 number of turns, having N2 number of turns is wound closely on the primary coil, is wound closely on the primary coil. तो देखिए magnetic flux linked, magnetic flux linked with each turn, with each turn of secondary coil, हर एक टर्न से मैग्नेटिक फ्लक्स कितना लिंक हो रहा है, फाई टू। क्या फॉर्मूला होता है, बी इंटू ए। अब देखो ध्यान से, अब आप कहेंगे साहब ए तो आपने लिया था इसी का, एक्चुअली में जो सेकेंडरी कॉइल है क्लोजली वाउंड है, तो लगभग लगभग जो एरिया प्राइमरी की होगी वही एरिया, भाई जैसे टोपी आप लोगे तो टोपी तो खोपड़ी के ऊपर लगाते हो ना, लेकिन टोपी की एरिया उतनी होगी जितना खोपड़ी का एरिया होगा। तो चूंकि वो क्लोजली वाउंड है इसलिए जो एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन आप प्राइमरी का ले रहे हो वही मान लिया जाता है कि area of cross section secondary का होगा। तो रख दिया जाए बी का मान कितना है, mu naught N one upon L into I one into A. ये मैग्नेटिक फ्लक्स पास हो रहा है, ये डायग्राम बना लिया है, बना लिया है ना। तो मैग, तो Mutual Induction एम बराबर क्या बताया गया है, the coefficient of, the coefficient of mutual induction, mutual induction M बराबर क्या होगा, क्या फॉर्मूला बताया गया, N two phi two upon I one. ये रख दो उठा करके पूरा, तो एन टू एन टू और फाई टू की वैल्यू क्या है, mu naught mu naught N one I one A upon small L into I one. I one I one गई वन, कहूँ चली गई, ये रब करें इतना, तो ज़रा कैलकुलेट करो क्या आएगा, एम का फॉर्मूला क्या आएगा, M is equal to mu naught N one N two into A upon L. ये एल किसके नीचे आएगा, ये एल किसके नीचे लिखा जाएगा, ये एल किसका रिश्तेदार है, ये प्राइमरी कॉइल की लंबाई है ना, तो इस एल को आप इसके नीचे लिखोगे ना, इसका एक नया नाम दे सकते हो, number of turns per unit length indicated by small N one. तो ये हो जाएगा M is equal to mu naught small N one capital N two into A. ठीक है, तो ये आपका Coefficient of Mutual Induction है जब दो coaxial solenoid होंगे। ठीक है, देखिए टॉपिक है Energy stored in inductor. पहले इसका मतलब समझ लीजिएगा। किसी कॉइल में, भाई जिस कॉइल में करंट फ्लो कर रहे हैं उसी की बात मैं कर रहा हूँ, तो SelfInduction की बात कर रहा हूँ। किसी कॉइल में एनर्जी स्टोर्ड का मतलब क्या होता है, हम चार्ज दे रहे हैं, भाई चार्ज देंगे तो वर्क करना पड़ेगा ना। अच्छा, जब किसी कॉइल को चार्ज देंगे, करंट फ्लो कराएँगे, मतलब भाई चार्ज कैसे देते हो, करंट फ्लो होता है ना। जब करंट फ्लो कराएँगे तो वो कॉइल क्या करती है, उस चेंज को अपोज करती है, वो अपोजिट फोर्स लगाती है। ठीक है, और हम और चार्ज भेज रहे हैं, अब पीछे चार्ज भेज रहे हैं, आगे वाला चार्ज आगे बढ़ नहीं रहा है, तो हम क्या कहते हैं, आगे बढ़े, ए, चल, तो वो कहेगा अब दादा धक्का मार रहे हैं, देखो पीछे वाले, वो धक्का काहे के लिए मार रहे हैं, बैक ईएमएफ क्रिएट कर रहे थे ना। तो आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा ज़्यादा धक्का मारना पड़ेगा ना, ज़्यादा मेहनत करके उसको अंदर कंप्रेस करना पड़ेगा ना। तो जो आप ज़्यादा वर्क कर रहे हो, यही वर्क एनर्जी के फॉर्म में, यही फंडा होता है एनर्जी का होता है। तो जब किसी कॉइल को हम करंट देते हैं तो उस कॉइल में एक बैक ईएमएफ क्रिएट होता है और उस राइज इन करंट को वो का विरोध करता है, उसके बैक में एक ईएमएफ क्रिएट हो जाता है, बैक ईएमएफ, जो राइज ऑफ करंट को अपोज करता है। तो हमको अगर करंट उसको देनी है तो हमको पीछे से वर्क करना पड़ेगा, यही वर्क उसकी एनर्जी के फॉर्म में स्टोर होता है, इसी को दिया गया है Energy stored in inductor. तो थोड़ी कहानी लिख लीजिएगा। When current is sent, When current is sent through an inductor by a battery, when current is sent, वो पैसिव वॉइस में बनाया जाएगा ना, एक्टिव पैसिव पढ़े होंगे ना आपने, इसके साथ थर्ड फॉर्म बनाया जाता है। ये करंट, अब इंग्लिश मीडियम वाले यस बोलोगे, बोलोगे करोगे क्या? When current is sent through an inductor by a battery, then due to self induction, then due to self induction and EMF is induced, and EMF is induced in the inductor, and EMF is induced in the inductor. Inductor बोले तो कॉइल को ही इंडक्टर कहा जाता है। Inductor which opposes the growth of current, which opposes the growth of current, growth of current. ठीक है, अब हमको तो एक स्टेडी करंट पहुंचानी है उसको, हम चाहते हैं दस एम्पियर की करंट फ्लो हो जाए, तो दस एम्पियर की करंट झोला भर के ले जाएँगे, इसे फेंक आएँगे जाकर के। दस एम्पियर की करंट लेके जाएगा कौन? चार्जेस जाएँगे ना, तो एक साथ चार तो जा नहीं सकते कि पूरा झोला भर चले जाएँ, धीरे धीरे जाएँगे ना। तो आपको अगर एक स्टेडी करंट वैल्यू पहुंचानी है तो आपको वर्क करना पड़ेगा, क्योंकि जैसे ही आप करंट फ्लो करना शुरू करेंगे वैसे ही एक बैक ईएमएफ क्रिएट हो जाएगा। ठीक है, तो अगर आपको उस कॉइल में एक स्टेडी करंट तक वैल्यू पहुंचानी है तो आपको वर्क करना पड़ेगा, उस वर्क को ही हम कहते, कहेंगे एनर्जी। तो पैराग्राफ चेंज करके लिखिए, for the current to reach its steady value, for the current to reach its steady value, work is done against the back EMF या induced EMF. Work is done against the induced EMF. Work is done against the induced EMF, and this work is stored in the form of energy, and this work is stored in the form of energy called potential energy, called potential energy. अब देखो इस एनर्जी को निकाला कैसे जाए, जरा समझने की कोशिश करिए। देखिए हमने क्या किया, किसी कॉइल में देखिए हम जानते हैं V बराबर W बाई Q होता है, ठीक है, W इज इक्वल टू होता है Q इंटू V, और यहाँ पर V क्या है, E, तो यानी कि Q इंटू E कर दें तो W की वैल्यू निकल आएगी, निकल आएगी ना। लेकिन एक लफड़ा है ना, ये E कौन सा E है, इंड्यूस्ड E है। क्या इंड्यूस्ड E की वैल्यू फिक्स रहती है? नहीं, जैसे जैसे करंट फ्लो कराते रहते हो वैसे वैसे वो ईएमएफ की वैल्यू चेंज होती रहती है। तो ये फार्मूला हम अप्लाई डायरेक्ट नहीं कर सकते, ठीक है। हम थोड़ी सी करंट देंगे, थोड़ा सा इंड्यूस ईएमएफ क्रिएट होगा, ठीक है, और उस करंट को देने में कितना वर्क, करंट मतलब चार्ज, कितना वर्क किया निकाल लेंगे, फिर ईएमएफ चेंज हो जाएगा ना, फिर हम करंट देंगे, जो चेंज हुआ ईएमएफ उसमें फिर मल्टीप्लाई करेंगे क्यू का, फिर वर्क निकालेंगे, ऐसे ऐसे निकाल के सभी वर्क को क्या करेंगे, ऐड कर देंगे, उसी को कहेंगे हम टोटल वर्क। ये हमारा मेथड होता है और इस मेथड को मैथमेटिक्स में क्या कहा जाता है, इंटीग्रेशन कहते हैं। तो यहाँ पर इंटीग्रेशन का मेथड अप्लाई करना पड़ेगा। पैराग्राफ चेंज करके लिखिए, if capital L is the coefficient of SelfInduction, if capital L is the coefficient of SelfInduction and rate of change of current is di by dt, मतलब यूनिट्स टाइम में जितनी करंट चेंज हो रही है, and the rate of change of current is di by dt, then induced current, sorry induced EMF is given by क्या होता है, E is equal to क्या होता है, minus L D I by D T. समझ में बात? अब देखो ध्यान से, जब आपने इतना करंट चेंज किया था तो ई इतना बना था ना, अब और करंट आप दोगे तो ई की वैल्यू चेंज हो जाएगी। अब समझिएगा, ई की जो भी वैल्यू है इसकी कुछ वैल्यू फिक्स रहेगी ना, कुछ एक आध वोल्ट जो भी होगी, थोड़ी देर तक तो ये फिक्स रहेगी ना, ठीक है। अब देखो इतना ईएमएफ क्रिएट हो गया ना, अब सावधान, ये ईएमएफ क्या कर रहा है, अपोज कर रहा है ना। अब हम और चार्ज देना चाहते हैं तो ये क्या करेगा, आंखें दिखाएगा ना, तो हमको क्या करना पड़ेगा, जूता लेके दौड़ाना पड़ेगा इसको, है उधर, चार्ज को रखने दो उधर, नालायक कहीं क्या करना पड़ेगा ना। तो हम उतना चार्ज देंगे जिससे ई की वैल्यू चेंज ना हो, तो हम डी क्यू चार्ज दे रहे हैं, वेरी स्मॉल चार्ज। तो पैराग्राफ चेंज करके लिखिए, द वर्क डन या work required, the work required to move the charge D Q, the work required to move the charge dQ against this EMF, the work done या work required to move the charge dQ against this EMF, तो dW होगा ना, dW is equal to क्या फॉर्मूला होता है, E into dQ होता है ना, यही होता है ना, सही बोल रहा हूं मैं। तो E बोले तो minus L D I by D T into D Q, D Q by D T का कोई रास्ता आप पढ़े हैं? तो माइनस एल, इसमें D Q by D T अलग कर दीजिए, इंटू डी आई अलग कर दीजिए। इसको ये करंट होता है ना, rate of change of charge, तो D W is equal to क्या हो गया, minus L I into D I. ये आपका वर्क रिक्वायर्ड हो गया जाकर के, ठीक है। ये स्मॉल चार्ज आपने दिया है, स्मॉल चार्ज दिया मतलब चार्ज कैसे चलता है, करंट के फॉर्म में चलता है, उसको करंट बोलते हैं ना। तो आपको टोटल करंट कितनी पहुंचानी है, आई नॉट। आपको इस कॉइल में एक स्टेडी करंट फ्लो करानी है ना, तो total work done, total work done, इस करंट की वैल्यू को दे दो, total work done in the flow of current, in the flow of current, flow of current कहाँ से कहाँ तक, from zero to I naught, इतना आपको फ्लो करानी है। पहले जीरो थी, धीरे धीरे करंट होना शुरू किया, कॉइल ने आंख दिखाना शुरू किया, नहीं फ्लो होने देंगे, ठीक है। तो इसका अपना नहीं फ्लो होने देने के तरीके दूसरे होते हैं ना, तो W बराबर क्या हो जाएगा, minus L I D I, और जीरो से आई नॉट के बीच में इसको इंटीग्रेट कर दो। अब बायोलॉजी वाले सावधान हो जाएं, एल आई का integral I square by two होगा, नहीं मालूम ना। देखिए अगर अकेला कहीं डी एक्स लिखा हो तो इसका इंटीग्रल एक्स होता है, अगर कहीं पर डी एक्स के साथ एक्स का फंक्शन ऐसे लिखा हो तो इसका होता है x power n plus one upon n plus one. चूंकि आई की पावर वन लिखा है तो इसका इंटीग्रल होगा I to power one plus one upon one plus one, तो इसका इंटीग्रल हो जाएगा I square by two, limit यहाँ लिख दी जाती है। अब लिमिट ऑपरेट करने का तरीका क्या होता है, पहले आई की जगह अपर लिमिट रखेंगे आई नॉट, फिर माइनस लगाएंगे, फिर जीरो रखेंगे, तो ये आ जाएगा आपका W is equal to minus L I naught square by two, ये W हो गया।
सर ये डेफिनेट है।
अच्छा एक मिनट, ये जो W लिखा गया है ना, ये इसको चूंकि अपोज करता है ना वर्क, ये अगेंस्ट है, इसलिए यहाँ पर माइनस साइन लगाया जाएगा, यहाँ प्लस हो जाएगा, क्या यहाँ डेफिनेट हो जाएगा ना, यहाँ पर प्लस हो जाएगा। तो यही वर्क एनर्जी के फॉर्म में स्टोर होगा, तो पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी, U बराबर half L I naught square, ठीक है। तो ये आपका फॉर्मूला है energy stored in the induced in an inductor, important है, ध्यान रखिएगा। देखिए अक्सर पूछा जाता है Eddy Current, इसकी डेफिनेशन अलग से लिखा नहीं रहे, मैं समझा रहा हूँ, सुनिए ध्यान से, सावधान। किसी भी मेटल को, मेटेलिक कंडक्टर लिया आपने, उस मेटेलिक कंडक्टर को किसी मैग्नेटिक फील्ड के अंदर घुमाया या किसी मैग्नेटिक फील्ड में रख दिया और मैग्नेटिक फील्ड चेंज कर रहे हो, दोनों बातें सेम है ना भाई। आप पंखे से अपने ऊपर हवा करिए या हवा ना चल रही हो तो आप खुद ऐसे पंखे की तरह घूमिए, तो आपको दोनों ही केस में हवा लगेगी।
जैसे अब हम लोग कॉलेज में लाइट बड़ी दिक्कत थी तो हमने कहा एक झूला डाला जाए, तो उसमें खूब कस के हम लोग झूले ऐसे ऐसे ऐसे, तो हवा लगेगी ना। तो किसी चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड में रखो इसको, तभी फ्लक्स चेंज होगा, और या तो मैग्नेटिक फील्ड में इसको घुमाओ तभी फ्लक्स चेंज होगा। तो जब किसी मेटल को किसी मैग्नेटिक फील्ड में मूव कराया जाता है या चेंजिंग मैग्नेटिक फील्ड में रखा जाता है, तो ये मेटल क्या करता है, उस चेंज को अपोज करता है। अपोज करने का तरीका क्या होता है, वो एक अपोजिट मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करेगा। मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करने के लिए इसके बाद सोल्जर कहाँ से आते हैं, करंट। तो ये एक अपोजिट करंट फ्लो कराता है हर एक, हर एक इलेक्ट्रॉन उसके पूरे, पूरे मतलब उसके मेटल में पूरे सरफेस के अंदर एक अपोजिट करंट फ्लो होने सकती है, उसी को हम क्या कहते हैं, Eddy Current कहते हैं। ठीक है, अब Eddy Current से बचने का तरीका क्या होता है, बोले एक मेटल मत रखो, बहुत सारे मेटल की पत्तियां एक दूसरे के ऊपर ऐसे रख दो, एक पत्ती रखो, बीच में कोई वो प्लास्टिक लगा दो, दूसरी पत्ती रखो, तीसरी पत्ती रखो, तो ये Eddy Current इसका का इफेक्ट खत्म हो जाएगा। कैसे भाई, ट्रांसफार्मर में क्या होता है, एक प्राइमरी कॉइल होती है, उसमें मैग्नेटिक फील्ड चेंज होता है, ठीक है, तो वो अपोज करेगी ना उसको, ट्रांसफार्मर वो प्लेट जो है वो अपोज करेगी, तो Eddy Current फ्लो होगी ना। और अब चूंकि अल्टरनेटिंग करंट है तो करंट तो बार बार चेंज होनी है, और बार बार चेंज होनी तो लगातार वो अपोज करेगा, तो अपोज करेगा तो क्या होगा, उसमें हीटअप हो जाएगा, गर्म हो जाएगा। तो उसके लिए हम क्या करते हैं, ट्रांसफार्मर में देखा होगा एक पूरा मेटल की प्लेट नहीं होती, बहुत सी पत्तियां होती हैं उसमें, तो उस पत्तियों से एक दूसरे के Eddy Current के इफेक्ट को हम समाप्त कर देते हैं। ठीक है, प्रैक्टिकली समझिएगा होता क्या है। सावधान, ये एक प्लेट है, ठीक है, देखिए मैं प्रैक्टिकली समझा रहा हूँ, ये आपको बताना नहीं है। जब आपने मैग्नेटिक फील्ड ये चेंज किया, ये मैग्नेटिक फील्ड फ्लो कराया, ठीक है, इसके बगल में एक दूसरी प्लेट रखी हुई है, ऐसे पत्ती रखी हुई है, ठीक है, ये भाई ये मैग्नेटिक फील्ड इसमें भी पास होगा। ये भाई साहब क्या किए, इसको अपोज करेंगे ना, अपोज करने की वजह से इसके अंदर एक मैग्नेटिक फील्ड ऐसे क्रिएट हो जाएगा। अब दूसरी पत्ती को समझिए, दूसरी पत्ती के ऊपर कितने मैग्नेटिक फील्ड हैं, दो, एक इनकी Eddy Current वाला, एक ये कंफ्यूज हो गया किसको अपोज करें, किसको अपोज करना है, इधर वाले को करना है कि इधर वाले को करना है, तो ये नेट को अपोज करेगा। नहीं समझे? जैसे मान लिया ये दो, दो टेस्ला अगर था और इसने अपोजिट में 1.5 टेस्ला क्रिएट किया, तो यानी कि सॉरी मतलब 0.5 टेस्ला क्रिएट किया, तो नेट करंट मैग्नेटिक फील्ड कितना इसके पास है, 1.5 टेस्ला। पहले तो कंफ्यूज हो जाएगा कि अपोज किसको करना है, क्योंकि जिसको अपोज करेगा अरे यार तो हम तो तुम्हारे ही आदमी हैं यार, ये मैग्नेटिक फील्ड को अपोज करना है, इधर वाले को काहे अपोज कर रहे हो, तो नेट मैग्नेटिक फील्ड को अपोज करता है। कितना, 1.5। अब देखो 1.5 को अपोज किया, ठीक है, तो फिर आगे एक और प्लेट रखी हुई है, तो इस प्रकार से धीरे धीरे इफेक्ट क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। तो इस प्रकार से Eddy Current के इफेक्ट को हम खत्म करते हैं। इसीलिए ट्रांसफार्मर में एक पूरी मेटल की प्लेट ना होकर के या वो मेटल का वो ना होकर के बहुत सारी पत्तियां लगाई जाती हैं, जिससे कि Eddy Current के इफेक्ट को समाप्त करते हैं। ठीक है, तो this is the end of this chapter. ठीक।